और जैसा कि कल आ, हमारे मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा जी का एक ट्वीट था कि विधानसभा सेशन के बाद बहुत सारी भर्तियां आएंगी कि आपको मौका ही नहीं मिलेगा। अभी अजमेर शिक्षा मंत्री जो गए हैं, यदि भी शिक्षा मंत्री जी के बयान जो हैं उन पे ज़्यादा बहुत भरोसा नहीं किया जा सकता, लेकिन फिर भी चूंकि रीट एक सामान्य प्रक्रिया है तो रीट पात्रता होनी है। चूंकि अभी अध्यक्ष बोर्ड में नहीं है तो जैसे अध्यक्ष की नियुक्ति हो जाएगी विधानसभा सेशन के बाद में तो रीट का आयोजन संभवतः इस वर्ष के अंत में में भी मान सकते हैं अपन, और हो सकता है जनवरी फरवरी में चला जाए। कोई निर्धारित तिथि नहीं। आप ये कहें कि सर ये कब तक हो जाएगी ग्रेड थर्ड की भर्ती, ये कोई नहीं जानता है, कोई नहीं जानता है। सर इसमें पेपर एक होंगे दो होंगे, ये तो तय हो गया कि रीट पात्रता पहले होगी, रीट पात्रता के बाद में एक भर्ती और होगी और उसके आधार पर यह पूरी भर्ती प्रक्रिया संपन्न की जाएगी। पदों के खाली के बारे में आपने देख लिया होगा, लगभग तेईस हजार के आसपास पद खाली हैं और फिर ग्रेड थर्ड से ग्रेड सेकंड के लिए डीपीसी होंगी। और इस बजट में जो खूब सारे स्कूल क्रमोन्नत किए गए हैं उनके पदों की स्वीकृति भी आई नहीं है। जैसे पदों की स्वीकृति आती है उसके बाद जो है ये प्रोसेस शुरू हो जाएंगी। अब आप आपका बार बार यदि ये सवाल है कि सर विज्ञापन आएगा नहीं, आप कब से बोल रहे हैं, तो मुझे लगता है कि आप बहुत मूर्ख बच्चे हो और बार बार ये सवाल पूछ के अपनी ऊर्जा को खराब कर रहे हो। कोई भी विभाग है, ये विभागीय लेवल पे चलने वाली प्रोसेस है और ये सब प्रोसेस सभी विभागों में प्रारंभ हो चुकी हैं। किस विभाग में कौन सी भर्ती आएगी, आपके अचानक से आपके सामने विज्ञापन आएगा और आपको ये समय नहीं मिलेगा सोचने का कि मैं अब क्या करूं। तो बेटर है उससे पहले अपनी एक स्ट्रेटेजी तय करें कि सर मुझे इस रास्ते को फॉलो करना है और इस रास्ते में मुझे इन इन संकेतों का प्रयोग करना है, ये ये मेरे संसाधन होंगे, इन संसाधनों के साथ मुझे अभ्यास के लिए इन इन बुक्स की आवश्यकता पड़ेगी, इन इन गाइड की आवश्यकता पड़ेगी, मुझे कोचिंग करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। ये बहुत सारी बातें हैं जो आप ये नहीं है कि रास्ते में आपने बैग उठा लिया और बैग उठाने के बाद आप तय करें कि सर मुझे जाना उत्तराखंड था, मुझे जाना माउंट आबू था, लेकिन बाद में मुझे लगा कि अब मैं क्या करूं, मेरे पास तो गाड़ी नहीं है, ठीक है, अच्छा गाड़ी में मेरे साथ कौन कौन जाएगा। ये आप जब घर से निकल जाने के बाद और रास्ते में पहुंचने के बाद तय करोगे तो आपकी यात्रा बड़ी दुखदाई हो जाएगी। तो किसी भी यात्रा को यदि आपको बहुत अच्छे से परिपूर्ण करना है तो उसकी एक प्लानिंग बनानी पड़ती है कि आपके साथ क्या-क्या चीजें रहेंगी, कैसे आपको यात्रा पूरी करनी है। आपका टाइम दस दिन का रहेगा, इस दस दिन में, पंद्रह दिन में, बीस दिन में, छह महीने में, एक साल में आपके साथी कौन-कौन रहेंगे और किस प्रकार से आपको चीजों को कंप्लीट करना है, कहां से टिकट लेनी है और कहां आपको खाना खाना है, किस होटल में रुकना है, सब चीजें विथ प्लानिंग होता है। प्लानिंग के साथ चीजें की जाती हैं तो समय बहुत बच जाता है, अनावश्यक रूप से मानसिक परेशानी नहीं होती, फिजिकली आपकी परेशानी नहीं होती, मतलब सब चीजें बड़ी कंफर्टेबल तरीके से आराम से हो जाती हैं। तो स्ट्रेटेजी का मतलब इतना सही होता है कि आपको ये पता होना चाहिए कि इस रास्ते में मुझे किन किन चीजों के सहयोग की आवश्यकता पड़ेगी और मुझे कैसे पहुंचना है। तो कब का मुझे कोई आइडिया नहीं है, मैं एक अनुमान बता रहा हूं कि इस वर्ष के अंत में रीट पात्रता का एग्जाम का आयोजन हो सकता है अध्यक्ष की नियुक्ति के बाद में।